हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? होप बढ़िया ही होंगे। PHYSICS ECHO का थर्ड पेपर का सॉल्यूशन मैं आपके लिए लेके आया हूं। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, एक तनी हुई डोरी में उत्पन्न अप्रगामी तरंग का समीकरण आपको दे रखा है। इंग्लिश में आप पढ़ सकते हैं। यहां x तथा y centimetre में तथा t seconds में है। दो क्रमागत निस्पंदों के बीच में दूरियां बताइए। निस्पंद होता है आपका नोड्स, ठीक है, और ये होता है लैम्डा बटे दो, ठीक है। अब आपको चाहिए लैम्डा। आप ध्यान से देखिए, लैम्डा आपको यहां मिलेगा साइन वाले फैक्टर में। साइन के फैक्टर या साइन के अंदर जो कोण होता है वो होता है, चूंकि ये होता है k into x, के को आप लिख सकते हो टू पाई बाई लैम्डा, ठीक है। तो x का जो गुणांक है टू पाई बाई लैम्डा है। यदि आप यहां को ध्यान से देखोगे तो यहां x का कोफिशिएंट है पाई बाई थ्री, जबकि हमारा जो x का कोफिशिएंट है वो होता है k, two pi by lambda, right. तो यहां से आपको लैम्डा मिल जाएगा। बताओ लैम्डा कितना मिला? सिक्स। ध्यान से, ये जो है x वो है आपका सेंटीमीटर में, तो आपको यहां लैम्डा भी सेंटीमीटर में ही मिलेगा, ठीक है। अब बताओ distance between two continuous nodes, तो नोड्स के बीच में गैप हो गया सिक्स, आपका लैम्डा हो गया upon two, you will get three centimetre, ठीक है बच्चों। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक तनी हुई डोरी की लंबाई आपको दे रखी है, इसको तीन खंडों में कंपित होती है, तो इनकी आवृत्तियों का अनुपात दे रखा है। इन खंडों की लंबाइयों का अनुपात आपसे पूछा गया है। चूंकि आपको मालूम होना चाहिए जो फ्रीक्वेंसी है वो प्रोपोर्शनल होती है वन अपॉन एल के in the wire, tightly bound wire, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, एल के मान निकालने हैं। तो क्या मैं यहां से लिख सकता हूं L proportional one upon nu, लिख सकते हैं। एल किस अनुपात में होंगे, तो L one L two L three बराबर वन अपॉन न्यू वन। पहली फ्रीक्वेंसी कितनी है, इनका अनुपात दे रखा है एक, दूसरे का दो और अगले का तीन। यदि आप यहां से इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा L one ratio L two ratio L three. ध्यान से आप रेशियोज में पूरे में छह से गुणा कर दीजिए। यदि आप छह से गुणा कर देंगे तो आपको मिलेगा सिक्स, सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा three, one by two, six by two और सिक्स बाई थ्री। तो यहां आएगा सिक्स बाई टू थ्री और सिक्स बाई थ्री आ जाएगा आपका टू।
ठीक है, अब ये लंबाइयों का अनुपात आ गया। अब आपको एक तरह से total length L1 plus L2 plus L3 वो आपको दे रखी है 110। तो यदि मैं इन तीनों लंबाइयों को एक तरह से 6 L naught plus three L naught और 2 एल नॉट मान लूं तो इन तीनों का जोड़ कितना आना चाहिए, 110। आप यहां से सॉल्व करोगे तो आपको एल नॉट मिलेगा, ये जाएगा 11 एल नॉट, एल नॉट मिल जाएगा आपको 10। 10 का मान यदि आप इस एल नॉट के मान को यदि आप इन वैल्यूज में रख देंगे तो आपको सभी खंडों की लंबाइयां प्राप्त हो जाएंगी। एल का मान इसमें रखो तो आएगा पहला 60, दूसरा आएगा 30 और अगला आएगा 20। देखना कौन सा ऑप्शन है, 60 30 20, सेकंड ऑप्शन। ठीक है बच्चों, चलो तो ये हो गया आपका सेंटीमीटर में आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं। यदि Z1, Z2, Z3 तीन तरंगे इस प्रकार हैं कि Z1 बराबर A sin omega kx minus omega t, Z2 बराबर A sin kx plus omega t और Z3 बराबर A sin ky minus omega t, तो कौन सा संबंध एक अप्रगामी तरंग को व्यक्त करेगा? बच्चा लोग ध्यान दो, अप्रगामी, राइट, स्टेशनरी वेव क्या होती है? आगे जाना और किसी माध्यम से टकराकर वापस आना, मतलब दोनों की दिशाएं एक दूसरे के अपोजिट होंगी, जिनका अध्यारोपण या सुपरपोजिशन होता है अप्रगामी तरंग। अर्थात दो ऐसी तरंग आपको ढूंढनी है जिनके मध्य दिशा के आधार पर कोण 180 डिग्री हो, एक आगे जा रही हो और एक पीछे आ रही हो। तो आप ध्यान से देखिए, ये वाली तरंग कहां जा रही है? प्लस एक्स दिशा में। ये कहां जा रही है? माइनस एक्स दिशा में, ध्यान रखना है ना। तो ये दोनों, और ये कहां जा रही है? प्लस वाई दिशा में। ठीक है, तो बताओ कौन सी दो एक दूसरे के विपरीत हुई? Z1 Z2। तो Z1 Z2 का जोड़ आपका अप्रगामी तरंग दिखाएगा। चलिए, थ्योरेटिकल क्वेश्चन था। अगला देखिए, अप्रगामी तरंगों में दो क्रमागत निस्पंदों के मध्य के बीच सभी कण माध्य स्थिति से गुजरते हैं। अब ध्यान दीजिए, यदि मैं आपको स्टेशनरी वेव बनाऊं, थोड़ी सी हेल्प करता हूं, ये आपका एक निस्पंद, ये आपका दूसरा निस्पंद, ये तीसरा निस्पंद, दो लगातार निस्पंद देखो, ये स्ट्रेट लाइन बना देता हूं मैं आपके लिए रेफरेंस। तो यहां वाले कण इस आयाम में गति कर रहे हैं, यहां वाले कण इस आयाम की गति कर रहे हैं, यहां वाले कण इस आयाम, अलग अलग आयाम के साथ गति कर रहे हैं, और किसी भी निस्पंद के एक तरफ अगले निस्पंद तक सब एक साथ ऊपर जाएंगे और सब एक साथ नीचे आएंगे। आएंगे तो सब माध्य स्थिति पर एक साथ, बट सबका आयाम अलग अलग होगा। और चूंकि आपको मालूम है माध्य स्थिति पर चाल जो होती है वो होती है ए ओमेगा, ए यदि सबका अलग है तो वी मैक्स भी तो अलग होगा, अर्थात माध्य स्थिति पर आएंगे तो एक साथ, बट अलग अलग वेगों के साथ। कौन सा ऑप्शन? Fourth option. ध्यान से, दो निस्पंदों के बीच है, एक निस्पंद यहां है, एक निस्पंद यहां है, दोनों के बीच सारे पार्टिकल एक साथ ऊपर एक साथ नीचे जाते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट, दो क्रमागत श्रृंगों के बीच कलांतर होगा। श्रृंग मतलब होते हैं क्रेस्ट, कहां गया, कहां गया, ये रहा। ठीक है, लाइक this, एक प्रोग्रेसिव वे बना लेते हैं। क्रेस्ट के बीच में इसको आप वेवलेंथ वाइज बोलते हो डिस्टेंस लैम्डा, और लैम्डा संगत होता है टू पाई के, आंसर कलांतर होगा टू पाई। ठीक है, चलो नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। एक प्रगामी तरंग y बराबर a sin omega t, sin k x minus omega t दृढ़ दीवार से x बराबर जीरो पर परावर्तित होती है, तब परावर्तित तरंग का समीकरण, ध्यान से, जब दृढ़ होता है रिजिड, यहां रिजिड लिखा हुआ होगा, राइट, तो आपके पास जो परावर्तित तरंगे आती है वो पाई कलांतर के साथ आती है। ठीक है, पाई कलांतर, एक तो जो दिशा विपरीत हो ही जाएगी और कलांतर पाई हो जाएगा। कलांतर पाई को आप ऐसे बोल सकते हो कि आपके जो भी आपतित तरंग है उसके चिन्ह में आगे जो चिन्ह आएगा उसमें माइनस डाल सकते हो, जैसे कि y बराबर a sin k x minus omega t दिखा रहा है कि आप धनात्मक x अक्ष में जा रहे हो, तो यदि मैं इसको कर दूंगा प्लस तो ये जाएगा ऋणात्मक x। मैं एक बार आपको सबको बता देता हूं, जब के एक्स और ओमेगा टी का चिन्ह समान होता है तो दिशा x के विपरीत होती है, मतलब माइनस एक्स। और साथ में आप चाहो तो यहां एक प्लस पाई लगा सकते हो एक्स्ट्रा, क्योंकि वापस आ रही है, और प्लस पाई नहीं लगाते हो तो आगे एक माइनस का चिन्ह लगा दो, क्योंकि साइन पाई प्लस थीटा या कॉस पाई प्लस थीटा क्या होते हैं, पाई हटा दो फेज में से और आप आगे ऋणात्मक का चिन्ह लगा दो। तो देखिए साइन के साथ ऋणात्मक का चिन्ह और बीच में प्लस, कौन सा ऑप्शन है? I think fourth है, देख लीजिए, सही लगा, इजी है। चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। एक ध्वनि तरंग y बराबर a naught sine omega t minus k x एक दृढ़ दीवार के आयाम के 64% के साथ परावर्तित होती है। परावर्तित तरंग का समीकरण होगा। ध्यान से देखो बच्चा, बहुत इजी प्रश्न है, अभी बताया था। दृढ़ दीवार मतलब पाई का फेज डिफरेंस, पाई मतलब बाहर एक माइनस का चिन्ह, माइनस का चिन्ह आ रहा है केवल एक ही क्वेश्चन के अंदर, फिर भी आपको मैं पूरा समझा देता हूं। चूंकि तरंग टकरा के वापस आएगी तो अंदर का चिन्ह क्या हो जाएगा, लास्ट क्वेश्चन बताया था, प्लस हो जाएगा। और चूंकि आयाम जो है वो 64% कम हो जाएगा तो 64 बाई 100 इंटू ए नॉट. तो एक तो माइनस का चिन्ह, एक आयाम में कमी और एक धनात्मक चिन्ह, माइनस से प्लस, ये तीन चीजें देखनी है आपको। सेकंड ऑप्शन is there, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पर चलते हैं।
एक तरंग दृढ़ सिरे से परावर्तित होती है, परावर्तन के फलस्वरूप इसकी कला में परिवर्तन होगा। अभी बताया था कि जब भी दृढ़ सिरे से परावर्तन होता है तो कितना फेज डिफरेंस आता है, पाई का आता है। अगेन थ्योरेटिकल, तीन क्वेश्चन एक ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। हमको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है तो हम उसी पर तो आपको प्रश्न देंगे, जो आपकी कमियां हैं वो हमें मालूम है, इसीलिए हम बोलते हैं कि आप सिस्टम पे भरोसा रखो, CLC पे भरोसा रखो, आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिलने वाली है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। एक तरंग की गति निम्न समीकरण से दी जाती है, y बराबर xt बराबर, y बराबर xt मतलब ये है, यहां बराबर का चिन्ह नहीं है, इसको ब्रैकेट मान लेना, मतलब ये y जो है x और t पर निर्भर करता है। A sin kx minus omega t, तब कण के अधिकतम वेग का तरंग वेग से अनुपात है। ध्यान से पढ़ो, कण का अधिकतम वेग V max, तरंग का वेग v, V max का फॉर्मूला था आयाम इंटू ओमेगा, ए ओमेगा, आयाम यहां पर स्मॉल ए दे रखा है, v ये रहा। चूंकि ध्यान दो, वेग का सूत्र होता है ओमेगा अपॉन के, के है संचरण नियतांक, प्रोपोगेशन कांस्टेंट, तो ओमेगा अपॉन we आपका के हो जाएगा, ओमेगा अपॉन we आपका के हो जाएगा, तो यहां से आएगा ए इंटू के। कौन सा है ऑप्शन? Fourth option. इस तरह से आपको रीअरेंज करना है। क्वेश्चन देख लो, बहुत मजेदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं इस साल NEET में 7 मई को। नेक्स्ट दसवां प्रश्न, एक तरंग का समीकरण y बराबर a sin 0.01x minus two T है। यहां a तथा x centimetre में है तथा स्मॉल t seconds में है। तरंग का वेग होगा, ध्यान से तरंग का वेग निकालना है। तरंग का वेग का सूत्र मैंने अभी अभी आपको लास्ट क्वेश्चन में बताया, ओमेगा अपॉन के। ओमेगा होता है t का गुणांक, t का गुणांक कौन है? 2, और k होता है x का गुणांक जो हो गया 0.01। लेकिन ध्यान दीजिए, ओमेगा का मात्रक होता है रेडियन प्रति सेकंड, बट यहां टाइम जो है वो दे रखा है सेकंड में, it's okay, तो रेडियन प्रति सेकंड। ध्यान से मात्रकों का बहुत इंपॉर्टेंस है। के, के का मात्रक होता है जनरली रेडियन प्रति मीटर, ठीक है। अब क्या यहां x metre में है? नहीं, x centimetre में है, तो x के मात्रक से डिफाइंड होता है। यदि कुछ नहीं दे रखा है तो मीटर माना है, बट फिर भी दे रखा है तो फिर ये लो रेडियन प्रति centimetre. Now you will get the answer, यह जाएगा 200 सेंटीमीटर प्रति सेकंड, बट ऑप्शंस में मीटर है, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? 100। तो 100 सेंटीमीटर को यदि मैं मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो 2 मीटर प्रति सेकंड आपका आंसर आ जाएगा।
ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, दो आवर्ती तरंगे जिनकी तीव्रताएं I one I to है किसी क्षेत्र में एक साथ एक ही दिशा में चलती हैं। गुड, तो अधिकतम तथा न्यूनतम परिणामी तीव्रता का योग होगा। अधिकतम बताओ क्या होती है? I max का सूत्र याद रख लो बच्चा लोग, I one I two plus two under root I one I two. और आई मिनिमम क्या होती है? बिल्कुल सेम होती है, I one plus I two, but यहां आ जाता है माइनस। बेटा इन दोनों का जोड़ करेंगे तो लास्ट वाला पद कट जाएगा, this one will be cut, और ये आ जाएगा इन दोनों का जोड़ I one plus I two का दुगना। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बारहवां। Y1 बराबर A one sine omega t minus beta one, Y two बराबर A two sine omega t minus beta two. तरंगों के अध्यारोपण से बनने वाली तरंग का परिणामी आयाम। बेटा आयाम का सूत्र आप याद करो, परिणामी आयाम का सूत्र होता है पहले वाले आयाम का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर, दूसरे का square plus two A one A two, और कॉस में होता है दोनों का फेज डिफरेंस, जिसको हम बोलते हैं कलांतर। क्या बोलते हैं? कलांतर। इसकी कला ये रही, इसकी कला ये रही, दोनों के अंदर साइन साइन है, तो जो भी कोण दे रखे हैं उनका आप अंतर ले लीजिए। चलो बच्चा लोग इसका अंतर लो, तो देखो ओमेगा टी से ओमेगा टी, केवल कोणों का अंतर लेना है, तो ओमेगा टी से ओमेगा टी कट जाएगा, तो बीटा टू आगे जाएगा, beta two minus beta one, सही है, दोनों का कलांतर आएगा beta two minus beta one. तो देखिए कहां है डेल्टा फाई, डेल्टा फाई का आप परिमाण रख सकते हैं, तो डिपेंड करेगा कि भाई वहां पर बीटा टू बढ़ा या बीटा वन, तो फिलहाल आपको कुछ नहीं दिया हुआ है, और इसमें केवल एक ही ऑप्शन है ऐसा जिसमें बीटास का डिफरेंस है। हाँ दूसरा ऑप्शन है बट वो साइन में है, इसलिए ध्यान रखना। तो मैंने यहां पर beta one minus beta two ये वाला ऑप्शन Best मानते हुए चूज कर लिया। ठीक है, हमको यहां NEET के अंदर Best ऑप्शन चूज करने होते हैं, चार में से कोई एक। ये नहीं कि आपका आंसर नहीं आया तो सर हमारा तो आंसर आ नहीं रहा, उसमें ऑप्शन में नहीं है। जो भी आपको ऑप्शन में Best से Best लगे उसको चुनाव कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी तरंग का विस्थापन का समीकरण आपको दे रखा है, इसका आयाम देखो, ये एक स्टैंडर्ड इक्वेशन है, y बराबर a sine omega t plus या minus capital B cos omega t। इसका बच्चा लोग आयाम जो है, या इसको आप y max बोल सकते हो, कई बार आपको मैथ्स में भी काम आएगा, पूरी फिजिक्स में जब हम बेसिक मैथ्स पढ़ाते हैं उसमें भी पढ़ाते हैं। तो इसका जो आयाम आएगा या मैक्स वैल्यू आएगी वो आएगी अंडर रूट के अंदर a square plus b square. अब यहां साइन ओमेगा टी का जो गुणांक है या आयाम है ऐसा बोल दो, वो है आपका one upon under root a. तो one upon under root a का स्क्वायर वन अपॉन ए, ऐसे ही one upon under root b का स्क्वायर वन अपॉन बी, और इसको जब लघुत्तम लोगे तो ए प्लस बी ऊपर आएगा, ए बी नीचे आएगा। फोर्थ ऑप्शन is there. यही आयाम है, अधिकतम मान ही, इस समीकरण का अधिकतम मान ही आयाम होगा परिणामी तरंग का।
चलिए, एक सोनोमीटर तार में 10 केजी के भार के बराबर तनाव है, 320 हर्ट्ज के स्वरित के साथ अनुनादित है। सोनोमीटर के तार को 256 हर्ट्ज के स्वरित्र के साथ अनुनादित करने के लिए तनाव परिवर्तित करना होगा। ठीक है, इंग्लिश मीडियम में भी है, आप एक बार देख लीजिए। ठीक है, अब मैं आपको एक नॉर्मल कॉमन लैंग्वेज में आपको समझा देता हूं। बेटा लोग, जो फ्रीक्वेंसी होती है वो फ्रीक्वेंसी जो होती है वो आपके तनाव के अंडररूट के तुल्य होती है। ठीक है, अब बात यहां है कि आप फ्रीक्वेंसी को कम कर दिया जा रहा है, तनाव पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। चलो तो ध्यान दीजिए, मैं यहां लिख सकता हूं nu two upon nu one बराबर T two upon T one. तनाव के मान बाद में रखूंगा, पहले चूंकि आवृत्तियां दे रखी है दो सौ छप्पन और यहां अंडररूट लगा देना, अंडररूट इस तरफ लगेगा तो यहां जाएगा स्क्वायर। ठीक है, अंडररूट को इधर शिफ्ट कर दो तो ये जाएगा न्यू का स्क्वायर, तो nu two upon nu one का होल स्क्वायर, राइट। अगले पेज पे चलते हैं, तो T two upon T one बराबर एक तो था दो सौ छप्पन दूसरे केस में, और पहले केस में कितना था शायद तीन सौ बीस, राइट तीन सौ बीस। इनका स्क्वायर कर लेते हैं, देखते हैं यहां से T2 कितना आया, तो T1 से गुणा कर देंगे, सोलह से काटिए, सोलह से काटेंगे तो सोलह बार इधर आएगा बीस, सोलह और ये बीस, और चार से फिर कट जाएगा चार बटे पांच, चार बटे पांच का स्क्वायर आएगा सोलह गुणा में सोलह बटे पच्चीस। और जो आपको T1 दे रखा है बच्चा लोग, वो T1 आपको दे रखा है, लास्ट क्वेश्चन में देखिए, T1 आपको दे रखा है दस केजी भार के बराबर, टेन केजी वेट, तो आप यहां लिखेंगे टेन केजी वेट गुणा सोलह बटे पच्चीस। ठीक है, तो ये आप यहां से सॉल्व करो एक सौ साठ बटे पच्चीस, और ये लगभग आना चाहिए एक सौ साठ बटे पच्चीस, पच्चीस को लिख सकते हैं सौ बटे चार, सोलह चौक चौसठ, तो आएगा छह पॉइंट चार जीरो केजी वेट। तो 6.4 केजी वेट आ गया आंसर। बट ध्यान दीजिए बच्चा लोग, यहां है 6.4, बट ध्यान दीजिए तनाव परिवर्तित, ऐसे वर्ड प्ले करता है, तनाव कितना परिवर्तित, तो इससे क्या है अटेंशन मालूम पड़ती है बच्चा कितना अटेंटिव है। आपसे फाइनल टी नहीं पूछा, आपसे दोनों का अंतर पूछा है, T one minus T two, परिमाण अंतर कितना आया साहब, पहले था दस केजी भार, अब कितना आया छह पॉइंट चार, कम हो गया, कितना कम हुआ तीन पॉइंट छह, तो तीन पॉइंट छह किलोग्राम से घटेगा। देखो कितना अच्छा है, राइट, ध्यान रखोगे ना इस चीज का। चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन, दो कंपनशील स्रोतों से सुनाई देने वाले विस्पन संभव है। विस्पन बच्चा लोग बोलते हैं इंग्लिश में बीट्स, और बीट जो होता है ना वो दो बहुत आसपास की फ्रीक्वेंसीज का अंतर होता है, ये नहीं कि बहुत बड़ी बड़ी फ्रीक्वेंसीज का अंतर आ जाए। जैसे यहां डेढ़ सौ और सौ का अंतर पचास हर्ट्ज, यहां 5 हर्ट्ज, यहां 100 हर्ट्ज, यहां 500 हर्ट्ज। सबसे कम किसमें है? 20 और 25। और एक लिमिट भी है 10, 20, 30, इससे कम ही होना चाहिए, ठीक है, एक ज्यादा ज्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए फ्रीक्वेंसीज में बीच में। ओके, तो ये हो गया 20 और 5 में 5 हर्ट्ज। आप ऐसा मान लो कि 10 हर्ट्ज के आसपास होना चाहिए डिफरेंस, बात खत्म, और कम ही होना चाहिए। आप बाकी में देख लो 50 हर्ट्ज, 100 हर्ट्ज और 500 हर्ट्ज, तो सबसे कम डिफरेंस किसमें है? 5 हर्ट्ज इन दोनों के अंदर, तो ये दोनों बीट्स कहलाएंगे। नेक्स्ट 16 क्वेश्चन, एक डोरी निम्न समीकरण y बराबर 5 साइन 2 पाई x upon 3 cos 20 pi t के अनुसार कंपनशील है, जहां x y centimetre t second में है, तो दोनों निकटतम निस्पंदों के मध्य दूरी, अभी क्वेश्चन किया भी था, डेल्टा डी जो आएगा, दो निस्पंदों के बीच दूरी लैम्डा बटे दो होनी चाहिए, ठीक है। अब यहां से आप देखो हमारे पास लैम्डा यहां मिलेगा, इस टर्म के अंदर होता है two pi x upon lambda, तो लैम्डा आप देखो यहां पर क्या मिल गया तीन, तीन बटे दो, आंसर आ गया आपका डेढ़ सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए ओके, अगला प्रश्न देखते हैं सत्रहवां। एक बंद पाइप एक खुले पाइप के प्रथम अधिस्वर समान है, फर्स्ट ओवरटोन्स, ठीक है, तो लंबाइयों का अनुपात बताइए। तो क्लोज ऑर्गन पाइप की फ्रीक्वेंसी हम इसको बोलते थे सीओपी, और ओपन ऑर्गन पाइप की फ्रीक्वेंसी सेम है, वो भी first overtone. Close organ pipe का फर्स्ट ओवरटोन होता है, पहले तो फंडामेंटल टोन आपको याद होनी चाहिए, V upon four L, L C मतलब क्लोज ऑर्गन पाइप, और उसका अगला वाला पार्ट होता है फर्स्ट ओवरटोन थर्ड, एक तीन पांच ये अनुपात में होता है ना, क्लोज में, बंद वाले में। ओपन वाले में जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है उसकी दुगनी, एक दो तीन चार पांच में होता है। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है we upon two L, और इसका दुगना, क्योंकि इसने पूछा है फर्स्ट ओवरटोन, ठीक है, प्रथम अधिस्वर, ठीक। नाउ नेक्स्ट, अब आप देखो ध्यान से, वी से we cut जाएगा। आपसे पूछा गया है उनके आ, बंद पाइप और खुले पाइप के लंबाइयों का अनुपात, तो लंबाइयां बंद पहले वर्ड बोला है उसने तो पहले आ जाएगा, ओपन बाद में जाएगा, तो एलसी यहां पहुंच जाएगा, एलओ नीचे पहुंच जाएगा, दो से दो कट जाएगा, और आंसर मेरे ख्याल से तीन बटे चार है क्या ऑप्शन में, ये third option is there. So simple, फॉर्मुले याद रखें, काम आसान होगा। अठारहवां प्रश्न, एक पाइप की मूल आवृत्ति 100 हर्ट्ज है, इसकी दो अन्य आवृत्तियां 300 हर्ट्ज और 500 हर्ट्ज है। अरे वाह, अभी मैंने बताया आपको इन सबका अनुपात बताओ कितना आया? एक तीन पांच। तो कौन सा पाइप होगा? एक तीन पांच अभी बताया था मैंने, क्लोज ऑर्गन पाइप, बंद ऑर्गन पाइप होना चाहिए। तो पाइप दोनों सिरों पे खुला है, गलत, दोनों पाइप दोनों सिरों बंद है, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए उन्नीसवां प्रश्न देखते हैं। यदि ध्वनि तरंग का दाब आयाम तीन गुना कर दिया जाए तो ध्वनि तरंग की तीव्रता कितने गुना हो जाएगी? तो बेटा लोग आप ध्यान रखो, तीव्रता जो होती है वो जो भी दाब का आयाम होता है उसके स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है। किसके? स्क्वायर के प्रोपोर्शनल। तो आपका दाब कितना गुना कर दिया गया है? तीन गुना, थ्री टाइम्स। तो इंटेंसिटी या तीव्रता कितने गुना हो जाएगी? नौ गुना, nine times. Answer first. Simple से फॉर्मुलेज याद रखें, आप आसानी से NEET को इस बार क्रैक करके आने वाले हैं। बी कॉन्फिडेंट, अपने आप में कॉन्फिडेंट रहिए। आपने मेहनत की है तो सक्सेस जरूर मिलेगी। ताप का नया पैमाना जो रेखीय है तथा डब्ल्यू पैमाना कहलाता है, पर जल के हिमांक बिंदु और क्वथनांक बिंदु आपको दे रखे उनतालीस और 239। सेल्सियस पैमाने पर उनतालीस डिग्री के संगत नए पैमाने पर ताप कितना होगा? तो नए पैमाने पर जो भी ताप होता है न्यू, तो मैं टी एन नाम दे देता हूं, और नए हिमांक बिंदु और क्वथनांक बिंदु का मान अपन यहां रखेंगे। तो ध्यान से देखिए, हिमांक बिंदु, ठीक है, हिमांक बिंदु को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फ्रीजिंग पॉइंट। तो फ्रीजिंग और बॉइलिंग पॉइंट दे रखे हैं, तो यहां आएगा टी न्यू का फ्रीजिंग पॉइंट, यहां आएगा boiling point, boiling point new वाले का माइनस फ्रीजिंग पॉइंट, यहां आएगा टी डिग्री सेल्सियस में माइनस जीरो, और ये तो आपको मालूम ही है zero minus hundred minus zero. ये स्केल का, नए स्केल का फॉर्मूला और पुराने स्केल के साथ आपकी तुलना करनी आनी चाहिए। नया फॉर्मूला है ये। तो टी न्यू आपको दे रखा है कितना, ध्यान से, ताप के नए पैमाना जो कि स्थिर है डब्ल्यू पैमाना कहलाता है, डब्ल्यू मान लो इसको, और हिमांक क्वथनांक दे रखे हैं, तो नए पैमाने का ताप ही पूछा भाई इसने, तो टी एन ही पूछा है, ठीक है। तो अगले पेज पे चलते हैं, टी एन लिख देते हैं, माइनस फ्रीजिंग पॉइंट आपका था नए पैमाने पर उनतालीस और दो सौ उनतालीस था आपका बॉइलिंग पॉइंट नए पैमाने पर, उसी पैमाने पर फ्रीजिंग पॉइंट माइनस कर देते हैं। ये फॉर्मूला है freezing point boiling point, boiling minus freezing नीचे, ऊपर फ्रीजिंग माइनस कर दीजिए, तो टी न्यू आपको निकालना है, ओके। और आपका इसी तापमान पर डिग्री सेल्सियस में मान कितना है? उनतालीस, तो उनतालीस माइनस जीरो बटे सौ माइनस जीरो, इसको सॉल्व करते हैं, आंसर आपको मिल जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं, टी एन माइनस उनतालीस बराबर यह आएगा दो सौ, सौ से कट जाएगा दो बार, दो हो जाएगा इधर, तो यहां से टी एन आएगा दो गुना उनतालीस प्लस उनतालीस, ये आ जाएगा लगभग उनतालीस का तीन गुना, चालीस तिया एक सौ बीस में तीन कम कर लो एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह नए पैमाने पर डब्ल्यू, एक सौ सत्रह डब्ल्यू बोल दो इस तरह से।
चेक करो कौन सा एक सत्रह, ये रहा, ठीक है। तो नए पैमाने पर हमने कोई नया स्केल बना ली जिसमें हम डब्ल्यू बोल रहे हैं। जैसे सेल्सियस, सेल्सियस स्केल पर क्या बोलते हैं, डिग्री सेल्सियस बोलते हैं, केल्विन पर के बोलते हैं, फ़ारेनहाइट पर एफ बोलते हैं, उसी तरह से नए पैमाने को डब्ल्यू बोल दिया गया। इक्कीसवां बहुत अच्छा प्रश्न है, आइए देखते हैं, प्रीवियस ईयर्स में आपको ये मिल जाएगा। सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने में संबंध कौन सा है? तो अभी अभी जो मैंने आपको डिग्री सेल्सियस माइनस जीरो जो अभी संबंध बताया, उसी संबंध को वापस लिखते हैं। फ़ारेनहाइट स्केल पर F minus thirty two upon दो सौ बत्तीस माइनस बत्तीस, दो सौ बारह, सॉरी, दो सौ बारह माइनस बत्तीस, ये होता है एक सौ अस्सी। देख लो अंतर एक सौ अस्सी आएगा। अब आपको सॉल्व करोगे इसको, तो मैं इसको लिखता हूं डिग्री सेल्सियस सौ का गुणा इधर करोगे एक सौ अस्सी कट जाएगा, तो ये आ जाएगा सौ बटे एक सौ अस्सी, पांच बटे नौ, पांच बटे नौ एफ माइनस, और पांच बटे नौ को ही बत्तीस से गुणा करना है, तो बत्तीस गुणा पांच बटे नौ, जो भी अंक आएगा आप ध्यान से देखिए, जो भी आएगा, ठीक है, ये फॉर्मूला हो गया। अब ध्यान से देखिए वाई अक्ष पर क्या आपको सी दे रखा है, यस, तो वाई लिख दीजिए इंटू एम एक्स, एफ को आप एक्स लिख दीजिए और प्लस सी। अब तुलना कीजिए, क्या यहां पर एम धनात्मक है? यस, धनात्मक है, मतलब आपकी जो स्लोप है, राइट, जो आपकी स्लोप है वो धनात्मक आएगी, ठीक है, और सी जो है आपका ऋणात्मक आएगा, काटेगा वो नेगेटिव अक्ष पर, नेगेटिव वाई अक्ष पर यहां काटेगा, और स्लोप धनात्मक होनी चाहिए, मतलब ये वाला ग्राफ बनेगा, that mean ए, ठीक है, तो ए वाला आपका ग्राफ हो गया बिल्कुल सही, ठीक। तो इस तरह से बच्चा लोग इसको, इस फॉर्मूले को भी याद कर सकते हो, यहां से ये फॉर्मूला जनरेट हुआ है। गहरी झील के पृष्ठ के ताप, गहरी झील है, ऊपर का पृष्ठ का ताप आपका दो डिग्री सेल्सियस है पानी का, बॉटम का पूछा गया है तापमान। मुझे बताओ क्या आपको मालूम है डेंसिटी वर्सेस टेम्परेचर वाटर के लिए? आया कुछ याद? चार डिग्री सेल्सियस पर घनत्व अधिकतम होता है, रो मैक्स होता है। और मुझे बताओ जैसे जैसे गहराई में जाओगे तो आपके घनत्व बढ़ेगा, क्योंकि हल्के घनत्व वाला पानी तो ऊपर तैरेगा ना, तो नीचे क्या मिलेगा? सबसे अधिक घनत्व। तो सबसे अधिक घनत्व वाले पानी के कण आपको नीचे मिलेंगे बॉटम पर। और बताओ पानी का सबसे अधिक घनत्व कितने डिग्री टेम्परेचर पर होता है? चार। अनोमियस बिहेवियर ऑफ वाटर, जल का असंगत व्यवहार, एनसीईआरटी पढ़िए। पेपर कहां से आता है? एनसीईआरटी से। चलिए, 23, एक ठोस का क्षेत्रीय गुणांक दो गुणा दस की घात माइनस पांच डिग्री सेल्सियस है, इसका रेखीय प्रसार गुणांक होगा। तो आपको बीटा दे रखा है, कई बुक्स में इसको अल्फा ए भी बोलते हैं, ठीक है, हम इसको बीटा बोल रहे हैं, और बीटा आपको दे रखा है दो गुणा दस की घात माइनस पांच। अल्फा होता है रेखीय प्रसार गुणांक, अल्फा और बीटा का जो अनुपात होता है वो एक अनुपात दो होता है, अर्थात अल्फा जो होगा वो बीटा का आधा होगा। इसमें दो का भाग दोगे तो फोर्थ ऑप्शन is there, ठीक है। अब बात मैं जो मैंने लास्ट क्वेश्चन में बताई उसको थोड़ा आगे बढ़ाता हूं। ऐसे एनसीईआरटी से पेपर आता है, अब कहां तक पढ़ोगे, इसीलिए हमने सिक्स अचीवर पैक जनरेट किया, जिसको हम सिक्स पैक बोलते हैं। बच्चों को बांट दिया है, CLC के हर स्टूडेंट के पास जो इस साल पेपर दे रहा है उनके पास है। आप चाहे तो उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे इस सिस्टम में हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, आपको सिक्स पैक अवेलेबल हो जाएगा। उसमें से हमें लगता है कि हंड्रेड परसेंट पेपर वहीं से आएगा, इसीलिए बहुत सारे बच्चे बहुत सारी अच्छी परसेंटेज के साथ सेलेक्ट होते हैं NEET में हर साल। चलिए क्वेश्चन नंबर 24, एक वस्तु का तापमान केल्विन स्केल पर एक्स केल्विन पाया जाता है, जब इसका मान फ़ारेनहाइट स्केल पर मापा जाता है वो भी एक्स फ़ारेनहाइट आता है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। चलिए केल्विन स्केल पर, केल्विन स्केल पर दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, नीचे तीन सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह बराबर फ़ारेनहाइट स्केल पर F minus बत्तीस और दो सौ बारह माइनस बत्तीस। ये F और K के बीच में संबंध है। अब आपको K और F का मान जो दे रखा है ना बच्चा, X और X दोनों सेम दे रखा है, तो मैं X रख देता हूं, ये बन जाएगा x minus लगभग दो सौ तिहत्तर बटे नीचे आ जाएगा सौ अपॉन इक्वल्स टू, ये भी x है, x minus thirty two upon ये जाएगा वन एटी। अब यहां से x का मान निकालना है तो इनको वज्र गुणा कर देते हैं, वैसे 100 से 180 कर जाएगा और ये आ जाएगा इधर 5, इधर जाएगा 9। पहले इधर 9 से गुणा करते हैं, 9 गुणा x minus दो सौ तिहत्तर बराबर, और इस 5 को इधर से गुणा कर देते हैं, 5 गुणा x minus बत्तीस, और हमको x चाहिए, 9x यहां से आएगा, 5x यहां से आएगा, पक्षांतरण करेंगे 4x, 9 यहां से गुणा होगा, इनको उधर ले जाओ, माइनस वाला पद है तो उधर जाएगा प्लस में, तो 9 गुणा दो सौ तिहत्तर माइनस पांच गुणा बत्तीस। एक्स का मान निकालने के लिए 4 का भाग लगाएंगे, तो नौ तिया सत्ताईस, हासिल लगी दो, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ दो पैंसठ, हासिल लगी छह, नौ दूनी का अट्ठारह और छह चौबीस, And five into thirty two will give you one sixty. इन दोनों का अंतर लेकर यदि आप भाग देंगे चार का, लगभग चौबीस सौ में से डेढ़ सौ चल जाएंगे, तेईस सौ के आसपास, तेईस सौ में भाग दोगे चार का तो छह चौका चौबीस, छह सौ, पांच सौ समथिंग, पांच सौ प्लस समथिंग आना चाहिए। देखते हैं कौन कितने ऑप्शन है पांच सौ प्लस समथिंग में। अरे वाह, केवल एक ऑप्शन पांच सौ चौहत्तर। इसलिए बच्चों ध्यान दीजिए, गणित पूरी नहीं करनी है, लगभग आंसर निकाल देना है। और पांच चौहत्तर में पांच सौ छह सौ से थोड़ा सा कम है ना, चौबीस सौ में से एक सौ साठ तो तेईस सौ समथिंग आएगा, राइट। तेईस सौ में जब चार का भाग लगा तो पांच सौ पिचहत्तर के आसपास, तो देख लो ना यार, लगभग सॉल्व किया करो, पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। दिए गए चित्र के में मान लीजिए धातु की एक चादर है जिसमें आर त्रिज्या का एक छेद है। जब ताप बढ़ाया जाता है, एक्स बीसी से दूरी है और ऑप्शन दे रखे हैं, आर बढ़ेगा घटेगा या एक्स बढ़ेगा घटेगा। बच्चा ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और आप इस, आपको ये जो चेक करना चाह रहा है इस क्वेश्चन को देकर, वो चेक करना चाह रहा है बच्चों ने वो थ्योरेटिकल पॉइंट पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। जैसे कि हम जो पढ़ाते हैं क्लासेस में, वो क्या पढ़ाते हैं कि भाई जो रिम बाउंड्री या छेद की कोने, तो कोने भी तो अणुओं से बने होंगे। जब आप तापमान दोगे तो क्या अणुओं के बीच में गैप नहीं बढ़ेगा? ये गैप बढ़ेगा, मतलब इसकी पूरी पेरिफेरी जो इसकी परिधि है वो बढ़ेगी, मतलब आर बढ़ेगा। आर बढ़ेगा दो ऑप्शन में है। अब आते हैं एक्स, एक्स इनके बीच में दूरी है, बताओ क्या यहां पर अणु नहीं होंगे? इन अणुओं के बीच भी तो दूरी बढ़ेगी, तापमान वृद्धि से अणुओं के बीच दूरी बढ़ती है, तो यहां से एक्स भी बढ़ेगा और आर भी बढ़ेगा, विच इज फर्स्ट ऑप्शन. ठीक है, तो इस तरह के कॉन्सेप्ट्स बेस्ड क्वेश्चन भी आपके आ सकते हैं। 26, न्यूटन के नियम के अनुसार एक वस्तु 3 मिनट में 80 से 74 तक ठंडी होती है, 4 मिनट में 74 से 78 तक, 68 तक ठंडी होती है, तो कक्ष का ताप क्या है? बहुत सालों से न्यूटन्स, न्यूटन की शीतलन का नियम, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग, इस पर कोई प्रश्न नहीं आया है। मुझे लग रहा है, मेरा ये पर्सनल इंट्यूशन है कि ठीक है आप फिजिक्स सीखो कर रहे हो, उसमें भी मुझे लग रहा है कि ये इस तरह का क्वेश्चन इस साल आने वाला है। ध्यान से देखिएगा, इस फॉर्मूले को ध्यान से देखिएगा। फॉर्मूला है आपका, जो भी आपके सिस्टम का टेम्परेचर है, राइट, उसमें कितना परिवर्तन हुआ, T1 minus T two, समय का भाग लगाएंगे, एक कांस्टेंट के आता है, सिस्टम का एवरेज टेम्परेचर कितना है और माइनस सराउंडिंग्स का टेम्परेचर। आपको यदि यहां ध्यान से देखा जाए तो T1 आपको मान दे रखा है 80, T2 दे रखा है 74, ये दे रखा है स्मॉल टी, ये सारे मान मैं यहां रख दूं, ठीक है। तो बोलिए 80 से 74 3 मिनट में, अगले पेज पर रख देते हैं, 80 माइनस चौहत्तर तीन मिनट में, कांस्टेंट के 80 74 का एवरेज आ जाएगा आपका 77 माइनस टी नॉट हमें नहीं मालूम, ठीक है, अब नए केस में आपको यह बोला गया टी वन डैश, ये बोला गया टी टू डैश, ये स्मॉल टी डैश, और फिर वापिस से कक्ष का ताप पूछ रहा है चौहत्तर से अड़सठ चार मिनट में। चलो चौहत्तर से अड़सठ चार मिनट में, चौहत्तर और अड़सठ का एवरेज इकहत्तर, सही है, माइनस टी नॉट। अब बच्चा लोग आपको केवल इसको भाग देना है, सॉल्व करना है, तुरंत आपके पास टी नॉट आ जाएगा। मैं आपकी थोड़ी सी हेल्प करता हूं। यहां दोनों के बीच अंतर छह है, यहां भी अंतर दोनों के बीच में छह है, भाग दोगे तो कट जाएगा, चार बटे तीन तो यहां से जाएगा, के से के भी कट जाएगा, यहां बचेगा सतहत्तर माइनस टी नॉट, इधर आएगा इकहत्तर माइनस टी नॉट. सॉल्व करें इसको तो इधर गुणा करोगे तो आएगा सात चौके अट्ठाईस इंटू चार, तो दो सौ चौरासी माइनस चार टी नॉट बराबर, इधर गुणा करोगे सात सात इक्कीस, हासिल लगी दो, इक्कीस और दो तेईस, दो सौ इकतीस माइनस थ्री टी नॉट. अब दो सौ इकतीस इधर ले जाओ, चार टी नॉट इधर ले जाओ, जगह नहीं है इधर कर देता हूं सॉल्व। ठीक है, तो चार में से T naught, three T naught गए तो आएगा टी नॉट बराबर दो सौ चौरासी में से गए दो सौ इकतीस, दो सौ चौरासी माइनस इकतीस तो यह जाएगा तिरपन। तो टी नॉट का मान कितना आ गया, तिरपन। है क्या भाई ऑप्शन में? Yes, fourth option is there, it's okay. Intuition ध्यान रखना, सात मई को वापस मिलते हैं। चलिए सत्ताईस, दो भिन्न भिन्न पदार्थों के ऊष्मा चालकता गुणांकों का अनुपात पांच अनुपात तीन है। इस पर इस साल प्रश्न आ चुका है इसी टॉपिक पर। यदि इन पदार्थों की समान मोटाई की छड़ का ऊष्मीय प्रतिरोध समान रखना हो तो उनकी लंबाइयों में क्या अनुपात होना चाहिए? ऊष्मीय प्रतिरोध समान रखना है, आरएच हीट रेजिस्टेंस का formula L upon K A, RH आपको कांस्टेंट रखना है, एल का अनुपात पूछा गया है, के का अनुपात दिया गया है, ए आपका कांस्टेंट है, के अनुपात कितना दिया पांच अनुपात तीन और एल का अनुपात पूछा गया है। क्या मैं यहां से लिख सकता हूं के प्रोपोर्शनल एल? तो जो के का अनुपात है वही एल का अनुपात है, बिल्कुल सेम, पांच बटे तीन, सेकंड ऑप्शन। इसी टॉपिक पर NEET और रीनीट में क्वेश्चन आया है, एनसीईआरटी के सॉल्व एग्जांपल की तरह आया है, 11.7 है, मुझे तो याद भी है, ठीक है, तो आप देख लेना एक बार, रीनीट के अंदर प्रश्न भी आया है, इसीलिए हम इस टॉपिक को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। अगला प्रश्न, एक वस्तु का तापमान 400 है, किस तापमान पर यह पहले से दुगनी ऊर्जा विकिरण करेगा?
प्रतिस परिस्थानीय मतलब सराउंडिंग टेम्परेचर लिखा भी होगा यहां पर, बाहर का टेम्परेचर, सराउंडिंग टेम्परेचर को नगण्य मानना है। तो आपका पावर का जो फॉर्मूला होता है बच्चा लोग, वो होता है ए सिग्मा टी की घात चार, इसमें ई भी रख सकते हो। तो यहां पी प्रोपोर्शनल हो गया टी की घात चार, और टी प्रोपोर्शनल तापमान पूछा, टी प्रोपोर्शनल हो गया पी की घात एक बटे चार। तो आपको पी दिया गया टू टाइम्स, दुगना करना है, तो तापमान को कितने गुना करना होगा, तो ये आ जाएगा मेरे ख्याल से दो की घात एक बटे चार। तो ये आ जाएगा, अगले पेज चलते हैं, तो ये आ जाएगा एक तरह से T two upon T one बराबर P two upon P one की घात एक बटे चार। पी टू और पी वन का अनुपात दो दे रखा है, तो दो की घात एक बटे चार। बेटा लोग बहुत पहले क्वेश्चन आ चुका है, एम्स में भी आ चुका है। यदि आपको एम्स पहुंचना है तो कुछ मान आपको याद रखने होंगे। दो की घात एक बटे चार अच्छे अच्छे बच्चे सॉल्व नहीं कर पाते, टाइम वेस्ट करते हैं। दो की घात एक बटे दो सबको आता है एक पॉइंट चार एक चार, उसका वापस अंडररूट लेना है जो लगभग आएगा एक पॉइंट नौ लगभग, ठीक है। कितना आएगा एक point one point one nine, sorry one point one eight something होता है, तो उसको आप वन पॉइंट वन नाइन मान लो, ठीक है। वन पॉइंट वन नाइन जिसको याद रहेगा वो तुरंत आंसर निकाल लेगा। T two equals to T one गुणा वन पॉइंट वन नाइन। चलिए टी वन देखते हैं कितना है, ध्यान से डिग्री सेल्सियस में है, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा केल्विन में, ठीक है। तो केल्विन मल्टीप्लाई करते हैं तो दो सौ तिहत्तर जोड़ना पड़ेगा चार सौ में। तो आइए दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे पॉइंट पंद्रह चार सौ में, और फिर उसको गुणा कर देंगे एक पॉइंट एक नाइन से, तो लगभग आएगा छह सौ तिहत्तर गुणा एक पॉइंट एक नौ। आप इसको गुणा करोगे लगभग आठ सौ केल्विन के आसपास आएगा, ठीक है। तो 800 है क्या केल्विन? यस। कंफ्यूज करने के लिए डिग्री सेल्सियस भी दे रखा है उसने, ठीक है। ध्यान से यूनिट का मान ध्यान से रखिएगा, ओके। सब कुछ सही करने के बाद एक छोटी सी सिली मिस्टेक है ना, बहुत भारी पड़ती है। चलिए अगला प्रश्न है, K1 K2 ऊष्मा चालकता की दो दीवारों संपर्क में है तथा उनकी मोटाई D1 D2 दे रखी है। स्थिर अवस्था में उनके बाह्य सिरों पर तापमान T1 T2 दे रखा है। तो अंतः संधि ताप बताइए, मतलब एक तरह से कॉमन टेम्परेचर। आप कुछ इस तरह से डायरा बना सकते हैं, एक दीवार ये रही, एक दीवार ये रही, पहली दीवार दूसरी दीवार, यहां तापमान T1, यहां तापमान T2। तो इसकी मोटाई दे रखी है D1, इसकी दे रखी है D2, ठीक है। इसकी चालकता K1, इसकी K2। तो एक तरह से D1 D2 लंबाइयां हो गई। मोटाइयां शायद कुछ दे रखी हैं, मोटाइयां शायद समान है, जब कुछ नहीं दिया है तो दीवारों की मोटाई दे रखी है। तो ध्यान से बच्चे मोटाई को एरिया मान लेते हैं, यहां लंबाई के पदों में आएगी।
ठीक है, नाउ अब आपको बोला गया T1 T2 उनको तापमान दे रखे हैं, संधि का ताप। तो बच्चा लोग संधि का ताप का फॉर्मूला मैं आपको डायरेक्ट लिखा देता हूं, इसको याद रख लेना, इस बार NEET में यही प्रश्न आया था। तो TC निकालने का तरीका है, सिंपल सा फॉर्मूला है, T1 upon R one plus T two upon R two upon one upon R one plus one upon R two. ठीक है, T1 upon R one R H heat resistance अभी बताया था, L upon K, L यहां पर D1 है और K1 A1, area यहां पर A ले लो, प्लस दूसरे के लिए T2 D2 L upon K R2 का मान L upon K A, तो K2 और A। यहां पर जो इनका क्रॉस सेक्शनल एरिया है, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल कुछ नहीं दिया है, दो दीवारें दी हैं, संपर्क में है, तो आप इनका एरिया सेम ही मानिए। बटे यहां पर L upon K रखे हुए तो K अपॉन L बन जाएगा, तो K1 A upon D1 और K2 A upon D2। अब यहां से यदि आप लघुत्तम लेके काटा कूटी करोगे तो आपका D2 यहां पहुंच जाएगा, D1 यहां पहुंच जाएगा, D1 D2 का एलसीएम ऊपर नीचे से कट जाएगा, नीचे वाला पद तो मेरा आ गया K1 D2 और K2 D1, ऊपर वाला D2 जाएगा इधर, तो K1 T1 D2 और इधर से आएगा K2 T2 और D1 इधर से आएगा। देखना कौन सा ऑप्शन है, K1 T1 D2, यही तो है। एक बार देख लो, K1 T1 D2, K1 T1 D2 और दूसरा ये हो गया, बिल्कुल सही। नीचे K1 D2 K2 D1, बिल्कुल सही, यही फर्स्ट ऑप्शन है। ठीक है, एनसीईआरटी के 11.8 में एग्जाम्पल में इसने फॉर्मूले को डिराइव भी किया है, जिसमें उसने एरिया को वेरिएबल माना है और लेंथ को सेम माना है। इसमें निकाला उसने formula K1 A1 plus K2 A2 upon K1 plus K2। ऐसे उसने फॉर्मूले बना रखे हैं श्रेणी क्रम और समांतर क्रम के लिए। वैसे श्रेणी क्रम ही है एनसीईआरटी में, समांतर क्रम नहीं है, तो इसलिए ध्यान रखिए कॉमन टेम्परेचर का फॉर्मूला आप बना के रख लीजिए जो मैंने आपको बताया है। ठीक है, this one okay. चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। अरे वाह, एक और प्रश्न आ गया श्रेणी क्रम में, बट यहां श्रेणी क्रम है समांतर क्रम है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। यहां तीन तीन एंड्स दे रखे हैं, एक ही पदार्थ एक समान अनुप्रस्थ काट की तीन छड़ों को चित्रानुसार जोड़ा गया है, प्रत्येक छड़ समान लंबाई की है, तीन छड़ों का संधि का ताप बताइए। तो ये रहा टीसी। तो टीसी का फॉर्मूला फिर मैं आपको बताता हूं, यदि दो की जगह तीन छड़ भी आ जाए तो यही फॉर्मूला जो हमने लास्ट प्रश्न में लगाया था वो लगा सकते हैं, T one upon R one plus T two upon R two plus T three upon R three upon one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. अब उसने देखो बच्चा लोग क्या बोल दिया, समान पदार्थ समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, तो पदार्थ समान मतलब इन सबका के समान है और लंबाई भी समान है, मतलब सबके आर समान है। एल अपॉन के फॉर्मूला होता है आर का, एल समान के समान ए समान, तो सारे आर समान।
R1 बराबर R2 बराबर R3 बराबर R not. यदि आप रख दोगे तो टीसी का एक सिंपल सा सूत्र बन के आएगा T1 plus T two plus T three upon three. तीनों अंतिम ताप कोने वाले तापों को जोड़ो, जीरो प्लस जीरो प्लस नब्बे, जीरो प्लस जीरो प्लस नब्बे बटे तीन, सीधा आंसर मिलेगा तीस। तो मैंने बच्चा लोग इसी प्रश्न को सॉल्व नहीं किया है, जनरलाइज कर दिया है, तापमान अलग अलग भी हो आप कर सकते हो। ठीक है, आ गया तीस डिग्री। चलिए, दिया गया है कि एक पिंड P joule ऊष्मा, पिंड पर P joule ऊष्मा आ रही है, इसमें से Q joule ऊष्मा अपवर्तित हो जाती है, Q चले गई अंदर, तथा अपवर्तित तथा स्थानांतरित हो जाती है, तो बाहर चली गई, ठीक है, अंदर चली गई। पिंड का अवशोषण गुणांक है भाई पी आई, क्यू उसने अंदर ले ली, स्थानांतरित मतलब क्या हुआ, अंदर ले ली, ठीक है, तो अपवर्तित और स्थानांतरित कुछ ने अंदर ले ली उसके, ठीक है, तो अब बताओ कितना अवशोषण गुणांक है, तो भाई पी तो आई थी, उसमें से क्यू अपने अंदर ले ली, राइट, तो ये हो गया, देख लो वापस इंग्लिश में पढ़ लो, आपतित तो इतनी है, इतनी जूल अपवर्तित या स्थानांतरित हो जाती है, तो बची कितनी सब P minus Q, तो ये तो अवशोषित हो गई, और I कितनी थी P, तो P minus Q, तो ये तो हो गया अवशोषित ऊष्मा। देखो जो P होती है ना, Q joule ऊष्मा, तो इस P के तीन काम होते हैं। नंबर वन अवशोषण, अब्जॉर्प्शन, दूसरा ट्रांसमिशन, और तीसरा होता है उसका काम रिफ्लेक्शन। ठीक है, तो पीटी और पीआर का मान तो उसने दे रखा है Q, PI तो अवशोषित कितनी हुई, तो P तो ये रही, मुझे पीए चाहिए, P तो आई और इन दोनों का मान कुल दे रखा है Q, तो P minus Q अवशोषित हो गई, अब्सॉर्ब्ड, कितनी अब्सॉर्ब्ड हुई P minus Q, I कितनी थी P, तो अवशोषण गुणांक कितना हो गया P minus Q upon P। कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन, सिंपल। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस में विशिष्ट ऊष्मा का S का मान दिया हुआ है 0.6 टी स्क्वायर, जहां टी सेल्सियस स्केल पर तापमान है। यदि 10 ग्राम जल का तापमान 15 डिग्री सेल्सियस बढ़ाया जा, बढ़ा दिया जाता है तो आवश्यक ऊष्मा बताइए। बेटा Q कुल ऊष्मा का मात्रा, कुल सूत्र होता है dQ का इंटीग्रेशन, और dQ होता है M S D T. Integration M generally नियत होता है, बाहर निकाल दीजिए। M आपको दे रखा है 10, S आपको कितना दे रखा है 0.6 टी स्क्वायर।
यहां स्मॉल टी मान लेते हैं तापमान को, क्योंकि इसने तापमान जो है स्मॉल टी में लिया है, ठीक है। चलिए, और लिमिट दे रखी है साहब, कितना तापमान बढ़ाना है, जीरो से पंद्रह, तो जीरो से पंद्रह लगा दो, करो समाकलन, दस, जीरो पॉइंट छह बाहर, टी स्क्वायर का समाकलन टी क्यूब बाई थ्री, और लिमिट जीरो से पंद्रह, सही है। चलो जीरो पॉइंट छह गुणा दस, तो ये हो गया छह, टी क्यूब बटे तीन, बटे तीन को बाहर निकाल दो और टी क्यूब अंदर रख दो, जीरो से पंद्रह आपकी लिमिट थी, ये आप निकाल दो क्यू टोटल इंटीग्रेशन करने के बाद, तो बाहर तो पद आ गया दो, टी क्यूब हो गया पंद्रह की घात तीन, लोअर लिमिट तो जीरो हो जाएगी, माइनस जीरो की घात तीन, सही है बच्चा लोग, देख लो आराम से, जीरो पॉइंट छह गुणा दस, जीरो छह, छह बटे तीन दो, और टी की घात अपन ने रखी थी, ठीक है, पंद्रह की घात तीन, तो पंद्रह की पंद्रह गुणा पंद्रह तो हो जाएगा छह सौ पच्चीस, और दो बाहर चल रहा है, ये चल रहा है क्यूटी का मान, तो दो पंद्रह गुणा दो हो जाएगा तीस, तीस को गुणा कर दो छह सौ पच्चीस से, फटाफट स्पीड से मल्टीप्लाई भी हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह हासिल लगी है, तीन दूनी का छह और एक सात, छह तिया अठारह, तो ये आ गया आपका अठारह सौ अठारह हजार सात सौ पचास है क्या? नहीं दिख नहीं है, चलो ध्यान से देखिए कहीं गड़बड़ हुई क्या, पंद्रह की घात तीन, पंद्रह गुणा पंद्रह दो सौ पच्चीस, यहां गड़बड़ हुई, ये दो सौ पच्चीस आएगा, और दो सौ पच्चीस को जब अपन तीस से गुणा करेंगे, जीरो, पांच से पंद्रह घात एक, तीन दूनी का छह और एक सात, तीन दूनी का छह, राइट, तो यहां से आएगा छह, छह हजार सात सौ पचास, राइट, और ये आएगा अपना मान कैलोरी में, क्योंकि सारा काम अपन ने एसआई सिस्टम में किया है कैलोरी, ठीक, और इसको आप लिख सकते हो छह पॉइंट सात पांच जीरो किलो कैलोरी। ओके, जैसा बॉस बोलते हैं गलतियां होती हैं उनको नोट कर लो, तो इसलिए हम कोई आंसर रट के तो नहीं आ रहे हैं, जो आपके सामने सॉल्व कर रहे हैं, तो आपसे भी वो गलतियां हो सकती हैं, तो ध्यान रखिएगा इस तरह की गलतियों को। सिक्स सेवन फाइव जीरो को आप लिख सकते हो six point seven five zero kilo calorie, देखना ऑप्शंस किलो कैलोरी में है, यस, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन is there. चलिए, एक मरकरी की बूंद के अंदर दाब आधिक्य कितना, आधिक्य दाब है, दाब आधिक्य कितना होना चाहिए ताकि उसकी त्रिज्या दे रखी है और मरकरी का पृष्ठ तनाव दे रखा है। बेटा दाब आधिक्य लिक्विड ड्रॉप में होता है two T by R. Tension कितना है, सरफेस टेंशन जीरो पॉइंट चार छह चार, सारा काम ऐसा ही मात्रक पद्धति में, त्रिज्या दो एम एम, दो को आप लिख दिए दस की घात माइनस तीन, चेंज कर लोगे ना, दो से दो कट जाएगा, दस की घात तीन ऊपर जाएगा, माइनस वाला प्लस हो जाएगा, हजार से गुणा करोगे चार सौ चौसठ आना चाहिए आंसर, है क्या? यस।
Question number third, option number third, easy. चलिए अगला चलते हैं थर्टी फोर। दो मरकरी की बूंद जिनकी त्रिज्या स्मॉल are है, जो आपस में मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है, ठीक है। पृष्ठीय तनाव टी है तो बड़ी बूंद का पृष्ठीय ऊर्जा, तो बड़ी बूंद की त्रिज्या कैपिटल आर, इनकी स्मॉल are मान लेते हैं, तो इनका आयतन हो जाएगा चार बटे तीन pi r cube, pi r cube, और ऐसी कितनी बूंद है? दो, और इसका हो जाएगा आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब। पहले तो आयतन बराबर करके त्रिज्याओं में संबंध निकाल लेना बेटा। कैपिटल आर इक्वल्स टू चार बटे तीन पाई कट जाएगा, दोनों आयतन बराबर करोगे, आर की घात एक बटे तीन वहां शिफ्ट करोगे तो आ जाएगा दो की घात एक बटे तीन गुणा आर, ये संबंध आ जाएगा। अब आप पृष्ठीय ऊर्जा निकालो, डेल्टा यू, एक ही की पूछिए तो एक यू निकाल दो, you big वाले का बताओ कितना आएगा formula, surface tension into area. Surface tension T दे रखा है, एरिया बड़े वाले का four pi r square. Capital R का मान स्मॉल are के बदों में हम निकाल चुके हैं क्योंकि सारे ऑप्शन में स्मॉल are दे रखा है, ठीक है। चलो तो ये लो U of big, capital T four pi capital R square की जगह दो की घात एक बटे तीन इंटू स्मॉल are, और स्क्वायर करना है four pi r square, right, four pi r square करना है। चलो दो की घात, तो एक काम करते हैं, पहले तो अंक अलग कर देते हैं, टी अलग कर लो, पाई अलग कर लो, आर स्क्वायर अलग कर लो। अब आ जाओ चार गुणा दो की घात एक बटे तीन की घात दो, घात की घात गुणा होती है दो बटे तीन। ऐसा कोई ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा, तो आप ध्यान दीजिए, पूरा दो की घात दो लिख सकते हो ना चार को, तो ये हो जाएगा दो की घात दो बटे तीन, तो दो की घात दो, दो की घात दो बटे तीन, आधार समान तो घातें जुड़ती हैं, जोड़ो दो प्लस दो बटे तीन जोड़ो आठ बटे तीन आएगा, मतलब दो की घात आठ बटे तीन T pi r square. Let's see, ऐसा कोई ऑप्शन है? Yes, second option. Okay, तो ऑप्शंस को देखकर आंसर की तरफ बढ़ने की तुरंत कोशिश करना, इसलिए क्वेश्चन के साथ साथ पहले एक बार हल्की फुल्की नजरों से ऑप्शन जरूर देख लें। अगला प्रश्न चलते हैं। यदि एक पानी की बूंद जिसकी त्रिज्या, अरे वाह त्रिज्या दे रखी है, ऐसी कितनी सारी बूंदें हैं, दस की घात छह, छोटी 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 ऐसे बहुत सारी बूंदें हैं, सबको मिलाकर, अच्छा मिलाया नहीं है, छोटी समान त्रिज्याओं की बूंदों में टूट जाती है। ओके, तो एक बड़ी बूंद है, थोड़ा पेज क्लियर करते हैं, एक बड़ी बूंद है वो टूटी है छोटी छोटी बूंदों में, और ऐसी कितनी है? दस की घात छह, इसकी त्रिज्या आर, यहां इनकी त्रिज्या स्मॉल are, आयतन बराबर करें चार बटे तीन पाई आर क्यूब बराबर चार बटे तीन pi small R cube into N. यहां से आप त्रिज्याओं के बीच संबंध निकाल सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार एक क्वेश्चन को वापस पढ़ लेते हैं। टूट जाएगी इस अवस्था में कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी। देखो सरफेस एरिया बढ़ता है तो ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऊर्जा की आवश्यकता, ऊर्जा आएगी कहां से? सराउंडिंग तो देगा नहीं, हथौड़ों से लेके तोड़ोगे नहीं, तो ये ऊर्जा आती है अपने अंदर से ही, तो तापमान कम हो जाता है, क्योंकि आप अपने ही जो आपकी जो वस्तु का तापमान है उसके पास कुछ आंतरिक ऊर्जा तो होगी ना, तो आप आंतरिक ऊर्जा लेकर पृष्ठीय ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हो। आंतरिक ऊर्जा कम, आंतरिक ऊर्जा तापमान पर निर्भर करती है, तो तापमान आपका कम हो जाएगा। ये ध्यान रखना, ये प्रश्न आ चुका है प्रीवियस ईयर्स में, ठीक है। पृष्ठीय तनाव आपको दे रखा है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप डायरेक्ट फॉर्मूला भी याद कर लो, ये तो अपन कन्वर्ट करते रहेंगे, तो सीधा डेल्टा यू या कितना वर्क चाहिए, वर्क डन कितना करना है, ये फॉर्मूला आप याद कर लो, four pi R square into T और ब्रैकेट में एन की घात एक बटे तीन माइनस वन, ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, राइट। आप यदि जिस प्रकार लास्ट प्रश्न में आपने यू निकाला, ठीक है, ये यू का फॉर्मूला क्या था, टी इंटू ए, ऐसे ही आप टी इंटू ए यहां पर इसके लिए लगाओगे, इसके लिए लगाओगे और फिर दोनों का अंतर लोगे। इसका एरिया तो डायरेक्ट आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, इसका एरिया आएगा four pi small R square, ऐसी एन बूंदे हैं तो एन से गुणा करना पड़ेगा। और फिर जब दोनों का अंतर लोगे तो आपको फिर ये स्मॉल are का मान कैपिटल आर के पदों में रखकर फिर ये कॉमन लेके, तो बेटा डायरेक्ट याद कर लो, एग्जाम में आ चुका है, तो फॉर्मूला याद करो, फोर पाई आर देना, कैपिटल आर दे रखा है, यस, एक एम एम, दस की घात माइनस तीन का square. Surface tension, surface tension बहत्तर, ध्यान से सीजीएस में दे रखा है बहत्तर डाइन, एक डाइन के अंदर दस की घात माइनस पांच न्यूटन, और नीचे है आपका डाइन पर सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में दस की घात माइनस दो गुणा एन, एन आपको दे रखा है दस की घात छह, दस की घात छह की घात एक बट्टे तीन, तो यहां जगह नहीं है, यहां कर देता हूं, दस की घात छह की घात एक बटे तीन माइनस एक, एक बटे तीन घात की घात गुणा होती है दस की घात छह की घात एक बटे तीन हो जाएगा सौ, दस की घात दो, सौ माइनस एक लगभग निन्यानवे। तो यहां जगह नहीं है, यहां सॉल्व कर रहा हूं मैं, तो डेल्टा यू निकाल रहा हूं मैं, कितना ऊर्जा का अंतर आया, फोर पाई, दस की घात माइनस छह तो यहां से आ गया, माइनस छह और माइनस पांच माइनस ग्यारह, ऊपर जाओगे माइनस माइनस दो ऊपर जाएगा तो प्लस दो, माइनस ग्यारह में से प्लस दो तो माइनस नाइन, माइनस नाइन और यहां से लगभग लगभग सौ आ रहा है, वो करोगे दस की घात माइनस सात, और कोई अंक बचा, यस ओनली बहत्तर, और दस की घात माइनस सात। ऑप्शंस मैंने पहले ही एक रैंडमली देख लिए थे, माइनस छह माइनस तीन। तो मैं एक काम करता हूं, माइनस छह में कन्वर्ट करता हूं, तो ये हो जाएगा दस की घात माइनस छह, एक दस का भाग लगा दो तो चार तिया बारह, लगभग एक पॉइंट दो गुणा बहत्तर, दस की घात माइनस छह, बहत्तर गुणा एक पॉइंट दो, तो थोड़ा सा बहत्तर से ऊपर, बहत्तर से ऊपर कौन सा ऑप्शन है दस की घात माइनस छह में? बोलो बोलो, फर्स्ट ऑप्शन। मैंने कहा ना मल्टीप्लाई पूरा नहीं करना, आप देखो लगभग, इसलिए बोलते हैं कि सॉल्यूशन करने से पहले एक बार ऑप्शंस को हल्की फुल्की निगाहों से देख के चलो, ठीक है। आगे आंसर, अगला प्रश्न देखते हैं। आर त्रिज्या की केश नली में उठे हुए पानी का द्रव्यमान एम है। बेटा लोग ये केश नली है, जस्ट इमेजिन that, और इसमें पानी उठा हुआ है, मान लीजिए एच हाइट तक। नलिका की त्रिज्या टू are कर दें तो ये त्रिज्या आर है, तो इसका जो द्रव्यमान है, पहले तो द्रव्यमान निकालना सीखो, भार कितना भार ऊपर उठा या कितना द्रव्यमान उठा। द्रव्यमान को आप लिख सकते हो डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम हो गया four pi r square into h, और एच का सूत्र आपको मालूम होना चाहिए। पहले तो एम डिपेंड कर गया रो, घनत्व तो वही है, पानी का द्रव्यमान पूछा उसने, केवल पानी ही है, रो सेम पाई सेम, तो आर स्क्वायर इंटू एच, और एच का सूत्र two T cos theta upon rho g R. तो जो आर है आर के इनवर्सली है, ठीक है, एच प्रोपोर्शनल क्या है वन अपॉन are, तो आपका आर से आर कट जाएगा एक, तो आपका जो द्रव्यमान आएगा वो आएगा प्रोपोर्शनल आर. तो बच्चा लोग ये चीज ध्यान रखो आप, द्रव्यमान जो है वो आर के समानुपाती है और एच जो है वन अपॉन are के समानुपाती है, ठीक है। इसको नाम बोलते हैं H proportional one upon R को ज्यूरिन्स लॉ, ज्यूरिन्स लॉ। और एम प्रोपोर्शनल आर आपको याद रखना है, पहले भी एम्स में क्वेश्चन आ चुका है। एम प्रोपोर्शनल आर, तो बताओ आर का मान तुमने कितना किया, दुगना, तो क्या एम का मान दुगना नहीं होगा? Yes. Which option is correct? Third option is correct, ठीक है। अगले प्रश्न में चलते हैं। द्रव के अणुओं पर लगने वाला परिणामी ससंजक बल, अंदर ध्यान से, अंदर, अंदर का जो अणु है उसके पास बेटा लोग चारों तरफ अणु है, ये वाला अणु इधर खींच रहा है, ये इधर खींच रहा है, सब ससंजक बल है। बताओ परिणामी कितना आएगा? बिल्कुल सही, जीरो। द्रव के अंदर, द्रव के अंतरा परमाणुक लेवल पर, इंटरमॉलिक्यूलर लेवल पर एक दूरी होती है जहां तक दूसरे अणु उसको खींच सकते हैं। यह दूरी कुछ माइक्रोमीटर से नैनोमीटर ऑर्डर में होती है। इस नैनोमीटर ऑर्डर के अंदर मान लेते हैं नैनोमीटर है, तो इसको हम बोलते हैं मैक्सिमम डिस्टेंस जहां तक एक अणु दूसरे अणु पर बल लगा सकता है। तो इस तरह से यहां पर एक स्फेरिकल गोला, गोलाकार एक क्षेत्र बनता है जिसके अंदर आने वाले सभी अणु सेंटर वाले अणु पर बल लगा पाते हैं।
जिससे कि अंदर के जो अणु होते हैं वो सभी स्थायी अवस्था में होते हैं, इसलिए परिणामी बल कितना आएगा? शून्य। ठीक है, ऐसा नहीं है ससंजक बल नहीं है, है, लेकिन परिणामी शून्य है, ध्यान रखिएगा। चलो एसएचएम का एक समीकरण दे रखा है, x बराबर a plus b sine omega t plus phi, इसका आयाम पूछा है। कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बेटा साइन कॉस के आगे जो पद लिखा हुआ है वही आयाम है, बी ऑप्शन। तो बेटा सही लोग फिर सर सर ये ए क्या चीज है? बेटा ए जो है ना वो केवल एसएचएम की माध्य स्थिति को बदल रहा है। यदि आपका एसएचएम यहां गति कर रहा है, यदि मैं x वर्सेस t का ग्राफ बनाऊं जो आप याद करके आए हो, a sine omega t plus phi, और यदि यहां पर a जुड़ जाता है तो वो एक तरह से ऐसे बोल दो कि पूरा समीकरण a पर शिफ्ट हो गया। मतलब कर तो ये एसएचएम ही रहा है, बट माध्य स्थिति जो है उसकी वो अब मूल बिंदु नहीं ए है, तो आयाम तो बी ही है उसका। यहां पर आयाम बी था और यहां पर भी आयाम उसका बी ही है। ठीक है, चलिए उनतालीसवां प्रश्न देखते हैं। एम द्रव्यमान के कण की सरल आवर्त गति करते समय अधिकतम चाल तो वी नॉट है, इस कण की गतिज ऊर्जा क्या होगी जब इसकी माध्य स्थिति से दूरी का आयाम, दूरी आयाम की एक बटे रूट टू गुना है। ठीक है साहब, निकाल लेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए? कण की गतिज ऊर्जा चाहिए। तो कण की गतिज ऊर्जा निकालने के लिए याद करो के का जो सूत्र होता है वो होता है total energy minus potential energy. Total energy होती है half K A square minus potential energy होती है हाफ के एक्स स्क्वायर, और एक्स का मान आपको दे रखा है एक बटे रूट दो आयाम के गुणा, ठीक है ना, स्क्वायर, आयाम ही मान लो इसको ए, ये ए है, ए बटे रूट दो। अब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो एक बटे रूट दो का स्क्वायर आएगा एक बटे दो, और एक बटे दो में से एक बटे दो गुणा एक बटे दो, एक बटे चार माइनस करोगे तो आ जाएगा एक बटे चार ए स्क्वायर। ये तो आगे बेटा काइनेटिक एनर्जी। अब इसका मान हमें v के पदों में चाहिए। चलो काइनेटिक एनर्जी आई आपकी हाफ के ए स्क्वायर। के को मैं एम ओमेगा स्क्वायर लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकते हैं। के का सूत्र याद रखिए, ओमेगा और ए को आप एक ही ब्रैकेट में रख देंगे तो ये बन जाएगा ए ओमेगा मैक्सिमम वेलोसिटी। क्या बन जाएगी? मैक्सिमम वेलोसिटी वीएम। और वीएम यहां पर दे रखा है वी नॉट, चेक it करिए, वी नॉट दे रखा है। तो हाफ का फैक्टर ध्यान से, ये वन बाई फोर का फैक्टर था, यहां आएगा वन बाई फोर, तो one by four, one by four M V square, check कीजिए, one by four M V naught square, ठीक है। तो यहां से वन बाई फोर का फैक्टर चल रहा है। चलिए अगले पेज चलते हैं। यदि पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पाई स्क्वायर है तो सेकंड पेंडुलम की लंबाई कितनी होगी? बेटा टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है two pi under root L upon G. T होता है सेकंड पेंडुलम के लिए दो सेकंड, एल का मान पूछा गया है, जी हो गया आपका पाई स्क्वायर, पाई स्क्वायर का अंडर रूट पाई से पाई कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, तो यहां से आपके पास आ जाएगा एल बराबर एक। एसआई मात्रक पद्धति में आएगा एक, इसको आप कन्वर्ट करोगे सीजीएस में तो क्या आ जाएगा 100 centimetre, which is fourth option. Easy लगा? सेकंड पेंडुलम का टाइम पीरियड दो सेकंड, एक सेकंड नहीं। चलिए अगला प्रश्न, एक समान स्प्रिंग गुटका निकाय निम्न दो अवस्थाओं में सरल आवर्त गति करते हैं, दोनों व्यवस्थाओं में आवर्त कालों का अनुपात पूछा है। बेटा इसमें कई लोग बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। आवर्त का जब इसको लटकाओगे तो ये mg से नीचे जाएगा, kx ऊपर लगेगा, तो वो आपको जो x दिखाएगा ना वो आपको दिखाएगा माध्य अवस्था। ऐसे यहां पर mg का एक साइन थीटा, पीछे kx आएगा, यहां पर भी जब इसको बैलेंस करोगे तो वो आपको दिखाएगा माध्य अवस्था। लेकिन जब इसको थोड़े से ऐसा विस्थापन करोगे तो यहां जो परिणामी विस्थापन आएगा वो आएगा kx, और kx बराबर हमेशा होगा F net या ma। यहां से जब आप a की वैल्यू राइट ma और यहां से जब इक्विवेलेंट करोगे a बराबर k upon m into x, तो a बराबर होता है ओमेगा स्क्वायर x, तो यहां से ओमेगा आएगा आपका under root k by m, और टाइम पीरियड आएगा आपका t equals to two pi under root में, यहां ओमेगा है k by m, तो यहां आ जाएगा m by k, ठीक है। तो a आ गया आपका k by m x, omega आ गया क्योंकि ये होता है omega square, omega square omega आ गया k by m, तो आपका जाएगा m by k, क्योंकि t होता है टू पाई बाई ओमेगा। ये फॉर्मूला आ गया। अब बताओ इसके अंदर कहीं पर भी कोई एंगल आ रहा है क्या? इस तरह से आप बोल सकते हो, चाहे आप वर्टिकली डाउनवर्ड आप उसको बोल दो ऊर्ध्वाधर रखो, चाहे आप किसी एक कोण पर रखो, इनका आवर्तकाल समान आता है, जिसका सूत्र ये रहा। तो इसने क्या पूछा है? अनुपात, आवर्तकालों का अनुपात एक अनुपात एक, है ना। अच्छा लगा क्वेश्चन, ठीक है, कॉन्सेप्चुअल है। अगला प्रश्न देखते हैं। आपको समीकरण दे रखी है x बराबर a sine omega t, x dash दे रखा है a sine omega t plus 120 degree, आपस में अध्यारोपित हो रहे हैं। अध्यारोपण के पश्चात परिणामी एसएम का आयाम पूछा है। ध्यान से दोनों का आयाम देख लीजिए, सेम है, बट दोनों का फेज ओमेगा टी के आगे कुछ जुड़ा हुआ नहीं है, यहां 120 है, तो दोनों का फेज डिफरेंस जो है 120 डिग्री है। यदि आपके दोनों आयाम समान हो तो मैं आपको एक सूत्र बताता हूं, ए रिजल्टेंट का फॉर्मूला टू ए कॉस दोनों के अंतर कलांतर का आधा, ठीक है। ये मेरे भयंकर पॉइंट में होता है जब मैं लेक्चर पढ़ाता हूं, बीपी बोलता हूं मैं उसको, भाई याद कर लो इसको। Two A cos delta phi upon two, delta phi बेटा उसमें कितना आया 120, 120 का आधा 60, कॉस 60 का मान एक बटे दो, दो से दो कट गया और कितना आया ए। यदि आप यहां 120 डिग्री रखते हो तो यहां से ए आर आपका आ जाएगा ए, अर्थात 120 डिग्री पर दो तरंगे हो, उनका आयाम समान हो तो उनका परिणामी का आयाम समान आएगा ए, ठीक है। वेक्टर्स में भी काम आएगा, यहां पर भी काम आता है ये सूत्र, ठीक है। चलिए, अरे वाह क्या प्रश्न है। सरल आवर्त गति करते हुए कण का त्वरण आपको दे रखा है minus four pi square x, जहां एक्स माध्य स्थिति से मीटर में विस्थापन, a metre per second square में है, तो दोलन की आवृत्ति, मतलब एसआई में मात्रक है, दोलन की आवृत्ति, आवृत्ति होती है बेटा लोग ओमेगा अपॉन टू पाई, ठीक है। और यहां देखो इस समीकरण को, ये समीकरण है a बराबर minus omega square x, compare करो x era a era, omega कितना आएगा फोर पाई स्क्वायर का under root, that mean two pi, तो यहां से ओमेगा आ गया टू पाई, टू पाई बटे टू पाई रखोगे तो आ गया एक, वन हर्ट्ज, ठीक है बच्चा लोग, इजी लगा। अगला प्रश्न, निम्न चित्र में दिए गए निकाय के दोलन की कोणीय आवृत्ति पूछिए। चलो निकाल लेंगे कोणीय आवृत्ति, क्या सूत्र है, ओमेगा बराबर, अभी अभी फॉर्मूला आया था m upon k, m upon k आया था ना, ये देखो ध्यान से मैंने अभी अभी सॉल्व किया था, ओमेगा बराबर k अपॉन एम आया था। चलिए k upon m, k upon m, तो वन अपॉन कर लो, एक ही बात है, k अपॉन एम आ जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना बच्चा लोग, k निकालना है, ये है श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में जो k होता है उसका सूत्र होता है k1 k2 upon k1 plus k2। 600 300 रखोगे तो 600 गुणा 300 और 600 बटे 600 प्लस 300, ये आ जाएगा आपका आई थिंक 200, सही है, दो तीन तीन, हाँ बिल्कुल सही, 200 आ जाएगा। तो आपका आ गया 200। अब आप ओमेगा निकाल लो, ओमेगा का सूत्र था k बटे m अंडर रूट के अंदर, k अभी आपका इक्विवेलेंट आया 200, m कितने दे रखा है इसके अंदर 2 केजी, 2 केजी रखिए, 100 का अंडर रूट 10, तो ओमेगा आ गया 10 है क्या? यस। सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस, बस आपको सूत्र आने चाहिए, श्रेणी क्रम में सूत्र लगता कौन सा है, ठीक है बच्चा। चलो 45, किसी सरल लोलक का कोणीय वेग आयाम ओमेगा तथा ए है, यदि माध्य स्थिति से x दूरी पर इसकी गतिज ऊर्जा t व v है तो t और v का अनुपात बताओ। गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा का सूत्र मैंने अभी आपको बताया था E minus we, इसमें v का भाग देखना है। E आपका होता है half K A square minus V होता है आपका हाफ के एक्स स्क्वायर। V आपका हो गया स्थितिज ऊर्जा हाफ के एक्स स्क्वायर, तो हाफ के तो कट जाएगा और क्या बचेगा, A square minus X square बटे एक्स स्क्वायर है क्या, ये रहा fourth option, A square minus X square बटे एक्स स्क्वायर। ठीक है, इजी। नेक्स्ट, दो स्प्रिंग जिनके बल नियतांक के बटे चार व के बटे पांच है, तो वो श्रेणी क्रम में जोड़कर एक एम द्रव्यमान के साथ जोड़ दिया जाता है, दोलन की आवृत्ति बताइए। न्यू बराबर omega upon K, sorry omega upon two pi. ठीक है, तो टू पाई तो बाहर रखिए, और अभी अभी आपके पास के आया था, ओमेगा आया था के बटे एम आया था। अब आपको बस के निकालना है। के ये वाला के नहीं है, के है इन दोनों का सीरीज का श्रेणी क्रम का तुल्य, और जिसका मैंने सूत्र बताया था K one K two upon K one plus K two. इन दोनों वैल्यूज को यहां रखिए, आपको मिलेगा इक्विवेलेंट के के बाई नाइन। यहां आपको रखना है के बटे नौ, ठीक, तो यहां रखोगे टू पाई, इसको आप अभी फिलहाल के डैश बोल दो, तो ये आपका के डैश आ गया, और ये हो गया आपका के बटे नौ एम। नौ का अंडर रूट तीन, तीन जाएगा बाहर, तो आप बाहर तो आएगा छह पाई और जाएगा के बटे एम, पहला ऑप्शन। ठीक है बच्चों, इजी लगा। चलो 47, एक कण की गति का समीकरण x बराबर a sin omega t plus b cos omega t से दिया जाता है। इस कण की गति है, ध्यान से देखिए ये समीकरण है, इसको आप इक्विवेलेंटली लिख सकते हो आयाम a square plus B square, यहां आएगा साइन और omega t plus tan inverse b बटे ए। ये समीकरण है एसएचएम की, किसकी है, एसएचएम की। और ये हो गया आयाम, तो आयाम कितना हो गया, A square plus B square का अंडर रूट अभी थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन में भी आया था। ठीक है, तो ये हो गया फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट 48, बहुत इजी प्रश्न है, दो स्थितियां दिखाई गई हैं, ये श्रेणी क्रम में है और ध्यान से ये समांतर क्रम की कंडीशन है, और इसने बोला है आवर्त कालों का अनुपात ज्ञात कीजिए। फॉर्मूला है m upon K implies that T जो प्रोपोर्शनल है वन अपॉन अंडर रूट के। जैसे अभी मैंने आपको ओमेगा का सूत्र बताया था, देखो लास्ट पेज पर, तो ओमेगा सूत्र था के बटे एम, तो टाइम पीरियड के फॉर्मूले में आएगा एम अपॉन के, तो टी प्रोपोर्शनल हो गया वन अपॉन अंडर रूट के। ठीक है, अब अपन निकाल लेते हैं फॉर्मूला। तो इसने पूछा है T one upon T two बराबर K two upon K one.
अब के निकालना है। पहले केस में के कितना आ रहा है, श्रेणी क्रम का के कैसे निकालते हैं मैं बताता हूं। वन अपॉन, इसको मैं के एस बोल देता हूं, one upon K one plus one upon K two, ये इसका है। के वन आपका के है, के टू आपका टू के है, one upon K plus one upon two K जोड़ना पड़ेगा, या फिर इनको K one K two upon K one plus K two करके भी लिख सकते हो। यहां से आ जाएगा, मैं लिख देता हूं यहां पर के एस बराबर K one K two upon K one plus K two, ठीक है, लिख दूं। तो यहां पर आ जाएगा के वन की वैल्यू, या K one dash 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 कर लेते हैं, K one K two upon K one plus K two, सही है। और पैरेलल का जो सूत्र होता है दूसरे केस में, पैरेलल का जो सूत्र होता है यहां लिखा देता हूं मैं, पैरेलल का सूत्र होता है K one plus K two, इन दोनों को जोड़ना है तो हो जाएगा K one plus K two. अब आप इनके मान दे रखे हैं तो, तो मान रख दो या मैं सूत्र बना देता हूं। तो K one plus K two, एक दे रखा है के, एक दे रखा है टू के, यहां रखोगे एक के है एक टू के है और नीचे आएगा K plus two K three K, तो ये थ्री के हो गया। यहां से आएगा के से के कट जाएगा टू दो बटे तीन, तो अंडर रूट के अंदर आपके पास आएगा नीचे तो दो बटे तीन के, एक के ऊपर के से कट जाएगा, ऊपर आएगा तीन के, तो ये आ जाएगा आपका के तो कट जाएगा, तीन जाएगा ऊपर, तो तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से नौ का अंडर रूट तीन और तीन बटे रूट दो, नीचे रूट दो रह जाएगा। तो ये आ गए श्रेणी क्रम का, तो ये था, समांतर क्रम का ये था, मैं रिपीट कर देता हूं, और टी उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल था। तो बेटा कौन सा आंसर आ गया, तीन बटे रूट दो, ठीक है। चलो एक बार और देख लेना इसको, अच्छा क्वेश्चन लग रहा है। अगला प्रश्न, एक कण सरल आवर्त गति आयाम ए तथा x बराबर माइनस ए और प्लस ए के मध्य गति कर रहा है। जीरो से ए बाई टू तक जाने में लगा समय t1 है और ए बाई टू से ए तक जाने में लगा समय t2 है। जीरो, x बराबर ए, x बराबर जीरो और x बराबर minus A. A by two कहां आएगा, बिल्कुल बीच में। इनका बेटा फेज डिफरेंस याद रखो, यदि मैं इसको फाइव जीरो बोलता हूं तो यहां फाइव बोलना पड़ेगा आपके पास पाई बटे दो, और यहां जो फाइव आता है एक बटे दो या आयाम के आधे मान पर वो आता है पाई बटे छह। तो यहां जो कलांतर है यहां से यहां तक वो आता है पाई बटे छह, और यहां का जो कलांतर आता है ए बाई टू से ए तक जाने में वो आता है पाई बटे दो माइनस पाई बटे छह आएगा पाई बटे तीन, ठीक है। तो अगले पेज चलते हैं, वापस दिखाता हूं मैं आपको, ये जीरो, ये ए और ये माइनस ए, यहां आएगा बीच में ए बाई टू। यदि मैं इसका समय अंतराल निकालूं, इसको टी वन बोला है और यहां समय अंतराल टी टू बोला है, समय अंतराल निकालने के लिए केवल आपको फेज डिफरेंस यदि आपको याद रह गया तो फेज डिफरेंस में आप एक काम कीजिए, पाई की जगह हम जैसे बोलते हैं ना टू पाई की जगह पूरा एक चक्कर हो जाता है, तो टाइम पीरियड कितना आता है, कैपिटल टी। मतलब टू पाई का यदि कलांतर हो जाए, पूरा पार्टिकल घूम फिर के वहीं आ जाए, that mean, that mean वो हो गया कैपिटल टी समयांतराल या टू पाई कलांतर। तो आप पाई की जगह, मतलब एक तरह से, से बोल दो टू पाई को टी से रिप्लेस कर सकते हो। तो पाई की जगह क्या रख सकते हो, पाई की जगह रख सकते हो टी बटे दो। यहां पाई की जगह टी बटे दो रखो, क्या आएगा, टी बटे बारह। चेक कर लो, टी बटे दो रखोगे तो टी बटे दो और गुणा छह टी बटे बारह। तो मतलब ये वाला समय तो हो गया टी बटे बारह, और ये कितना था, कलांतर कितना था, पाई बटे तीन। पाई की जगह क्या रखोगे, टी बटे दो, तो क्या जाएगा, टी बटे छह। तो ये हो गया टी बटे बारह, ये हो गया टी बटे छह। बताओ कौन बड़ा है, टी बटे छह बड़ा है। तो ये समय कम है और ये समय ज्यादा है, कम ज्यादा, कम ज्यादा, एक तरीका। दूसरा तरीका, दूरियां तो समान है, राइट, ये दूरी ये दूरी समान है। आप ध्यान देखो, जब आप यहां चल रहे हो माध्य स्थिति पर सबसे ज्यादा स्पीड होती है और एक्सट्रीम कोनों पर जीरो होती है स्पीड। यहां Vmax और यहां V zero. तो भाई जब आप दो दूरियां समान दूरियां तय कर रहे हो तो शुरुआत में तो आपकी बहुत तेज स्पीड है, बाद में आपकी स्पीड कम हो गई ना। तो सिंपल सा, जब स्पीड तेज है तो कम समय में तय कर लोगे वो दूरी। सीधा आंसर पहला ऑप्शन है, सही है। तो बिना आप फॉर्मूले लगाए भी कर सकते हो, उसके लिए एसएचएम का पूरा माइंड फ्रेम समझ में आना चाहिए। चलिए लास्ट प्रश्न है, आइए देखते हैं क्या है। एक के स्प्रिंग की नियतांक की स्प्रिंग दो सिरों पर m तथा 3m द्रव्यमान के दो द्रव्यमान जुड़े हैं। यदि निकाय की मुक्त रूप से कंपन करता है, एक तो m ले लो और एक 3m ले लो। अब ये के स्प्रिंग कांस्टेंट है, उसने बोला दोनों का आवर्तकाल निकालना। तो बेटा आवर्तकाल का फॉर्मूला होता है two pi m upon K, but m तब जब एक ही द्रव्यमान हो और दोनों कोनों पर द्रव्यमान हो तो हम लेते हैं रिड्यूस्ड मास, क्षयित द्रव्यमान, और इस म्यू का मान होता है बेटा लोग m1 m2 upon m1 plus m2। एक तो m है, एक तीन m है, सॉल्व करो क्या आएगा, तीन m बटे चार, और t का जो सूत्र है उसमें रख दो, म्यू की जगह तीन m बटे चार रखो अपॉन k, सही है। चार अंडर रूट्स में बाहर जाएगा, दो से कट जाएगा पाई, तीन एम बटे के आ जाएगा, तीन एम बटे के और pi, third option is there. इस तरह से आपके पूरे क्वेश्चंस हो चुके हैं। आपको, मुझे लगता है कि आपको अच्छी समझ में आया होगा और इन सारे क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस करोगे तो मैंने एक तो आपको पेपर आउट कर ही दिया है, फिर भी अगले पेपर में मिलते हैं बहुत जल्दी। Thank you.